इस कार्यक्रम के प्रसारण सहयोगी हैं सौभाग्य कोहिनूर श्रीमान संजय जैन, श्रीमती ममता जैन परिवार, ग्रेटर कैलाश दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री मनीष जैन, श्रीमती ऋतु जैन, गरिमा जैन, लक्ष्य जैन परिवार, राणा प्रताप बाग दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री तरंग जैन, श्रीमती तनु जैन, इताशा जैन, एकांश जैन परिवार, जैन कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री अश्विनी जैन, श्रीमती निशा जैन, रितिका जैन, स्वस्ति जैन, सिद्धांत जैन परिवार, सीसी कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री वीरेंद्र जैन, श्रीमती मुकेश जैन, साकेत दिल्ली। सौभाग्य भक्त राजीव जैन, श्रीमती रीटा जैन, विजयनगर दिल्ली।
ओम नमः। ओम नमः। ओम नमः।
नमोस्तु गुरुवर।
माइक नहीं दे दो।
हे गुरुवर नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। हे गुरुवर, मुनियों को आहार देने का क्या फल होता है? कृपया मेरी समस्या का समाधान कीजिए।
देखिए, मुनियों को आहार देना अर्थात अपने जीवन में सातिशय पुण्य का अर्जन करना। कहते हैं कि आप नर पर्याय में ही मुनियों को आहार दे सकते हो। देव गति में जाने के बाद, त्रियंच गति में जाने के बाद, नरक गति में जाने के बाद मुनियों की वाणी को तो कहीं ना कहीं सुन सकते हो, लेकिन मुनियों को आहार देना है तो नर पर्याय में जन्म लेना पड़ेगा। और नर पर्याय में जैन कुल में जन्म लोगे, जब जाकर आप मुनियों को आहार दोगे तो जो चतुर्निक चार, चार गति में एक जाति का देव आहार दे सकता है।
नमोस्तु भगवान, नमोस्तु भगवान, नमोस्तु। <laughs> हे भगवान, बचपन से लेकर हम बचपन के हो गए हैं। इतना हमने पुण्य, ऐसा हमने कौन सा पुण्य किया है जो अभी भाव मेरे बचपन से लेकर अभी तक है कि हमें माता जी करनी, माता जी बनना है। माता जी हर पल हर क्षण भगवान का नाम हम इसीलिए लेते हैं कि हमें माता जी बनना है। ऐसा हमने कौन सा पुण्य किया और ऐसा कौन सा पाप किया है कि मेरा ये पुण्य का उदय नहीं आ पा रहा है। और बच्चों को भी हम उसी रास्ते पे चलाना चाहते हैं भगवान। नमोस्तु भगवान।
देखिए, बचपन से पचपन तक इसलिए आ गया कि बचपन में आपने दीक्षा नहीं ली। बचपन में दीक्षा ली होती तो आज पचपन की उम्र में हमारे संग में कहीं आसपास होते। और अब पचपन में भी सोच रहे हो क्या होगा, जीवन में, मन में धर्म के प्रति भाव आना ये बड़ा महत्वपूर्ण कार्य होता है। और आप तो पुण्यशाली हैं कि आपके परिवार से आचार्य श्री प्रमुख सागर जी महाराज हुए, पुष्पगिरी सागर जी महाराज हुए, आपकी बेटी स्वयं ब्रह्मचारिणी पायल जी हैं और बाबा जी हैं और बहुत सारे लोग हैं। निश्चित रूप से एक व्यक्ति यदि दीक्षित होता है तो समझ के चलना कि सात पीढ़ी का कल्याण होता है। आप अध्यापक नगर वालों का ये बड़ा प्रबल पुण्य का उदय है कि आपके नगर की रहवासी जो पहले कमला जी थी, पुष्पा जी थी, वो हमारे संग में बर्धनी जी बनी और बर्धनी के बाद में छुल्ली का शुभारंभमती बनी और आज वह छुल्ली का शुभारंभमती बनी तो आपको जैन भगवान का पंचलक प्रतिष्ठा महोत्सव देखने को मिल रहा है। नहीं तो जो कोई सोच भी नहीं सकता वह काम यहाँ पर संपन्न हो रहा है। तो बचपन से आपका पचपन आ गया और पचपन से पैंसठ आए, उसके पहले अपना कल्याण जरूर कर लेना
जय बोलो Mahaveer Bhagwan की जय, आचार्य सौभाग्य सागर जी महाराज की जय।
और मोक्ष का रास्ता अपनाइए।
कोट कोट नमन।
बोली अनंतनाथ भगवान की, बोली गुरुवर आचार्य श्री सिद्धांत सागर जी महाराज की जय, गुरुवर आचार्य श्री सौभाग्य सागर जी महाराज की जय। नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव। गुरुदेव, मेरा कोई प्रश्न नहीं है, मेरी आपसे विनती है कि आपका दिल्ली से जब कचडेर की ओर विहार हो तो मेरे घर आहार हो। बस यही विनय है कि आप आहार के लिए चतुर्विधि संग लेके जाए। दस पिच्छी है आपके साथ तो दसों पिच्छी जाए। नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव।
देखिए कितनी शुभ भावना है और आज के समय में हर आदमी स्वार्थ में है। बोले समोषण प्रश्न पूछ लीजिए, उत्तर सही आ जाएगा। तो आपने मन के भाव बनाइए, निश्चित रूप से आहार आदि सब क्रियाएं आपके यहाँ पर संपन्न होंगी।
नमोस्तु भगवान, नमोस्तु भगवान, नमोस्तु भगवान। ए भगवान, मेरे मन में एक जिज्ञासा है कि हम इस संसार परिभ्रमण से कैसे छूट सकते हैं।
देखिए, जिस तरह से नगर का भ्रमण जब बंद होता है, जब हम घर में एकांत में आ जाते हैं, उसी प्रकार से संसार का परिभ्रमण छोड़ने के लिए अपने आप में समाना पड़ेगा। कहते हैं कि जो व्यक्ति अपने में रम जाता है उसको दुनिया से कोई मतलब नहीं रहता। तो अपने आप में जितना समाने का प्रयास करोगे उतना उतना जीवन का कल्याण होगा और संसार का परिभ्रमण छूटता जाएगा।
जय हो भगवान, जय हो, जय हो।
नमोस्तु भगवन, नमोस्तु भगवन, नमोस्तु भगवन। प्रभु, मुझे आपसे इस प्रश्न का उत्तर जानना है कि स्वाध्याय करते समय या देव दर्शन करते समय या धार्मिक क्रियाओं में आने वाले शुभ और अशुभ भावों का किस कर्मों का उदय आता है कि हमारे शुभ भाव भी आते हैं उस समय पे और अशुभ भाव भी आते हैं।
देखिए, एक बार मैं जब बिहार कर रहा था तो कुछ लोग मेरे पास में आए और कहने लगे, महाराज जी एक प्रश्न है कि हम लोग नमोकार मंत्र पढ़ते पढ़ते क्या सिगरेट पी सकते हैं? प्रश्न तो प्रश्न है, क्या नमोकार मंत्र पढ़ते पढ़ते सिगरेट पी सकते हैं? मैंने कहा बिल्कुल भी नहीं। फिर उसने प्रश्न किया कि क्या सिगरेट पीते पीते नमोकार मंत्र पढ़ सकते हैं? मैंने कहा बिल्कुल पीना, बिल्कुल करना चाहिए। उसने प्रश्न किया कि क्या नमोकार मंत्र पढ़ते पढ़ते सिगरेट पी सकते हैं? मैंने कहा बिल्कुल भी नहीं। उसने कहा नमोकार सिगरेट पीते पीते नमोकार मंत्र पढ़ सकते हैं? मैंने कहा बिल्कुल पढ़ना चाहिए। तो एक व्यक्ति खड़ा हो गया, महाराज जी आप क्या बोल रहे हो, आजकल क्या क्या बोले जा रहे हो? कुछ लोग होते हैं। तो मैंने उसको समझाया कि यदि वह नमोकार मंत्र पढ़ते पढ़ते सिगरेट पीता है तो नमोकार मंत्र का अपमान होता है, लेकिन सिगरेट पीते पीते नमोकार मंत्र पढ़ता है तो सिगरेट छूटती है और नमोकार मंत्र की महिमा बढ़ जाती है। और इसी तरह से जीवन में जो शुभ भाव आते हैं, अशुभ भाव आते हैं। मंदिर में यदि आपको घर की याद आ रही है तो बिल्कुल अशुभ है, लेकिन घर में जाने के बाद यदि मंदिर की याद आ रही है तो समझ लेना कि जीवन में भव्यता बहुत बड़ी है। जब आप कहीं शादी ब्याह में जाते हैं और वहां पर कोई फिल्मी धुन चल रही है और उसी धुन पे यदि कोई भजन बना हुआ है और आपको वहां पर याद आएगी, अरे यही वह यही वह धुन है जिस पर मंदिर में भजन हुआ था, समझ के चलना कि आपका भव्यत्व निकटतम है और आपके जीवन में भव्यता प्रकट हो रही है। और मंदिर में यदि कोई भजन चल रहा है और उस समय आपको पिक्चर की याद आ रही है तो समझ के चलना कि आपके बहुत अशुभ कर्म चल रहे हैं जो मंदिर में बैठकर आपको रंगरूप की याद आ रही है। पिक्चर में बैठ के तो इंसान को जब मंदिर दिखता है, जब कई पिक्चरों में मंदिर दिखाई जाते हैं, उस समय मन में भाव नहीं आते कि हमारा जिन मंदिर ऐसा है, लेकिन मंदिर में आने के बाद सारी चीजें दिखाई देने लगती हैं। और जो व्यक्ति परमात्मा को देखता है, जो व्यक्ति गुरु को देखता है, उसको कुछ भी नहीं दिखता, सारा शुभ ही शुभ होता है, अशुभ विचार अपने आप हो जाते हैं। जैसे गंदले पानी में फिटकरी डाल दो तो सारा गंदला पानी नीचे हो जाता है और स्वच्छ पानी ऊपर हो जाता है। तो जब शुभ भाव आप बनाओगे, शुभ भावों को बनाओगे, शुभ भावना भाओगे, अशुभ भाव अपने आप दब जाएंगे और आपके जीवन में शुभता अपने आप प्रकट हो जाएगी और जीवन का कल्याण हो जाएगा।
भगवान नमोस्तुते नमोस्तुते नमोस्तुते।
बचपन से मैंने अपने अंदर ऐसे भाव बनाए और मैंने उस राह को पकड़ भी लिया। अपने घर गृहस्थी से सब तरह से फ्री होकर के मैं जब इस राह पे आ गई और मेरी दीक्षा के समय भी निश्चित हो गया, लेकिन आचार्य श्री मेरे कर्म ने कौन सा अशुभ उदय आया है जो मेरा स्वास्थ्य ऐसा खराब हो गया कि मुझे ना घर वाले अनुमति देते हैं बाहर निकलने को, और मैं अभी खुद तब डरने लग गई हूँ।
देखिए, इसलिए शास्त्र में कहा गया है कि मौत की और वैराग्य की कोई उम्र नहीं होती। आज से सन 2017 का जब हमारा चतुर्मास भोगल में चल रहा था, आपने एक महीने वहाँ पर संघ में प्रवास किया। शायद उस समय आप दीक्षा ले लेते तो आज आप भी ऊपर बैठे होते, समोषण में साधु संतों के साथ में बैठे होते, और हो सकता है कि जो बीमारी बाद में आई वो आती ही नहीं। इसलिए अब जब भी स्वस्थ हों, सबसे पहले दीक्षित हों और दीक्षित होने के बाद अपना जो है अंतिम समय को प्राप्त करें। असाता कर्म का उदय है कि दीक्षा के भाव होते होते रुक जाते हैं, बीमारी घेर लेती है, लेकिन कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, कर्मों को परास्त करके आप विजयी बनकर दीक्षित हो गए। बहुत बहुत पूरा
आशीर्वाद दीजिए, मेरी बीमारी अच्छी से स्वस्थ होए और मैं इस राह को पकड़ूं।
सारी बीमारी स्वस्थ है, जब आप समोषण में हो मतलब सारी बीमारी गायब है, बीमार आदमी आ ही नहीं सकता है।
नमोस्तु आचार्य श्री, नमोस्तु।
हे आचार्य श्री नमोस्तु, हे आचार्य श्री नमोस्तु, नमोस्तु, नमोस्तु। हे भगवान, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि चारित्र मोहनीय नष्ट कैसे होता है और मेरा कौन सा कर्म का उदय है जब मैं दीक्षा का योग नहीं बन पा रहा है। मैं आपसे यही पूछना चाहती हूँ, मेरी यही जिज्ञासा है। नमोस्तु भगवान, नमोस्तु भगवान, नमो।
चारित्र मोहिनी कर्म को नष्ट करना है तो जिन्होंने चारित्र धारण किया है उनके साथ में रहिए। जो चारित्रधारी संत हैं उनके साथ में रहोगी तो चारित्र मोहिनी कर्म का नष्ट अपने आप हो जाएगा। और दीक्षा का योग संयोग बनाना है तो सुयोगमती माता जी का संग पकड़ लीजिए, शीघ्रता शीघ्र आपका योग बन के संयोग हो जाएगा और सारा का, का सारा काम संपन्न हो जाएगा। लोग कहते हैं मुझे घर वालों ने पकड़ा है। अरे घर वालों ने किसी को नहीं पकड़ा है। जब घर वाले आज से 24 साल पहले मुझे नहीं पकड़ पाए तो आपको इस उम्र में क्या पकड़ेंगे। जब घर वाले हमारे महाराज को 20 साल की उम्र में नहीं पकड़ पाए, माता जी को 22 साल की उम्र में नहीं पकड़ पाए, तो आपको क्या पकड़ लेंगे। घर वालों ने किसी को नहीं पकड़ा है, हमने घर वालों को पकड़ा है। और हम सोचते हैं कि कैसे हमारे बिना काम होगा। मैंने बताया कोरोना में अच्छे अच्छे चल लिए तो भी घर का काम चल रहा है। आचार्य श्रीमती सागर जी महाराज औरंगाबाद में थे। एक ब्रह्मचारी जी रोज दर्शनार्थ आते थे, हमारे चतुर्मास में भी आते थे। 10 प्रतिमा के धारी थे, इतने शुद्धि पूर्वक भोजन करते थे कि साधुओं के आहार के बाद चौके में भोजन नहीं करते थे कि बाद में लोग छुआछूत कर देते हैं। उनसे कहते थे दीक्षा ले लो, वो कहते थे मेरी पत्नी बेड पे है, यदि मैंने दीक्षा ले ली तो उसका क्या होगा।
आचार्य श्री सन्मति सागर जी महाराज का विशाल संघ औरंगाबाद में था। वह रोड पार करके कहीं से कहीं जा रहे थे, गाड़ी ने उड़ा दिया ब्रह्मचारी जी को, गाड़ी ने उड़ा दिया और गाड़ी ने उड़ा दिया, उनके बच्चे अस्पताल ले गए, लेकिन उनकी बेटी धार्मिक थी, उससे अस्पताल से निकाला, गुरु महाराज के चरणों में ले गई और चरणों में ले जाने के बाद समाधि मरण कराया और उसके बाद उनकी पत्नी आठ महीने बाद स्वर्ग गई। तो भी आप देखिए आठ महीने तक भी काम चलाना, तो किसी के जाने से किसी के आने से यह रुकता नहीं, बस हमारा राग है जो हमें वैराग्य में रोकता है। तो अपने जीवन में आपके बहुत शुभ भाव हैं, लगभग नौ सालों से मैं देख रहा हूं आपके भाव चल रहे हैं। यदि नौ साल पहले दीक्षित हो जाती तो मेरे साथ पहली माता जी होती दिल्ली से, लेकिन कोई बात नहीं, पहली नहीं सही तो कोई बात नहीं, चौथी सही, लेकिन कम से कम आगे चल के सारा काम करिए। और छब्बीस जनवरी को जब आरी का दीक्षा होगी तो उसमें छुल्ली का दीक्षा तो लेने का प्रयास करो, सारा का सारा काम संपन्न हो जाएगा। घर वालों के साथ बहुत कुछ किया है, अपनी भी तो इच्छा है, बच्चों की शादी कर दी, ये कर दी, वो कर दी, सब कुछ होगा, सब काम हो जाएगा। नहीं तो वही वाली बात है, आपके सामने प्रश्न हुआ कि जब लेना चाहते थे जब ले नहीं पाए, और अब लेना चाहते हैं सो ले नहीं पा रहे, ऐसी स्थिति हो उससे पहले कल्याण करो।
नमोस्तु आचार्य श्री, नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु।
आचार्य भगवान नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। आचार्य भगवान, मैं भी इसी जिज्ञासा में आया हूँ। मैंने अट्ठासी में चार साल का ब्रह्मचर्य व्रत आचार्य श्री से लिया था। उन मेरे चार दोस्त मेरे साथ गए थे, दो मुनि महाराज बन गए और दो गृहस्थ में आ गए। मैं चार साल का व्रत लेके आगे नहीं बढ़ पाया। मुझे आचार्य श्री ने कहा था दसवीं बार दसवीं कक्षा का सर्टिफिकेट जिस दिन दोगे मैं डायरेक्ट मुनि बनाऊंगा, लेकिन वो समय नहीं आया और मैं पीछे हट गया। मैंने गृहस्थ जमा लिया। अब मैं आगे क्या करूं? मेरे भाव ऐसे हैं कि
देखिए इनके दो मित्र कौन से महाराज थे, कौन से महाराज जी
पावन सागर, चिन्मय सागर और एक सुरेश गुड़ा।
देखिए इन्होंने चार साल का व्रत लिया, उसके बाद आगे नहीं बढ़े तो चार संतानों को जन्म दे दिया। और कम से कम अब आगे कोई और कार्य होना हो, आपने बहुत अच्छी लाइन पकड़ी है कि गृहस्थ जीवन में रह रहे हो तो भी लोगों का काम कर रहे हो, आपके सरल जो भाव हैं, निश्चल परिणाम हैं, वह एक ना एक दिन आपको आगे लाएंगे। लेकिन जो कर्म था उस समय आपका कर्म सूक्ष्म था, लेकिन आपका पुरुषार्थ कम था। यदि उस समय आपने पुरुषार्थ किया होता तो हो सकता है कि हमारी दीक्षा के पहले ही आप दीक्षित हो गए होते, लेकिन उस समय आपका पुरुषार्थ कमजोर था। कोई बात नहीं, आपका पुरुषार्थ कमजोर था, आपके निमित्त से जो आगे कार्य हो रहे थे वही भी जिन धर्म के काम हो रहे हैं। जिन धर्म के कार्य करते करते आप अपने जीवन का कल्याण करें और निश्चित रूप से आपका जीवन हो। आप अपने आगमुक्त तरीके से लोगों के विधान कराएं, विधि प्रतिष्ठाएं कराएं, समाज में सामंजस्य बैठाएं और जो भी कार्य आप करते हैं उसको आगमुख तरीके से करें। यही मंगल शुभ भावना।
नमोस्तु गुरुवर, नमोस्तु गुरुवर, नमोस्तु गुरुवर। गुरुवर, मेरे मन में ये जिज्ञासा है, जो छुल्लिका शुभारामती माता जी हैं आपके पास, वो मेरी माता जी है, मेरे को वापसी अपनी माता जी मिले, वो उसका क्या समाधान है?
देखिए, यहाँ पर इन्होंने बताया कि जो हमारी माता जी हैं वह छुल्लिका माता जी हैं, और वो तो माता जी आपकी हमेशा ही रहेंगी। आज जिस प्रकार से जीवन में हर बार सारा काम होता है, तो उसी प्रकार से ये आपका मोह कर्म का उदय है कि मेरी माँ मेरे साथ कैसे रहे। अब माँ तो आपके साथ में नहीं रह सकती, लेकिन माँ की सेवा बेटा कहीं पर भी जाके कर सकता है। और पहले कल तक वो आपकी माँ थी, लेकिन आज सारे संसार की माँ है। तो तुम्हारे जीवन का कितना पुण्य है कि तुम्हारी माँ को सारे संसार के लोग अपनी माँ कहते हैं। यही भावना बनाओ और सेवा लगे रहो और जीवन का कल्याण करो।
इस कार्यक्रम के प्रसारण सहयोगी हैं सौभाग्य कोहिनूर श्रीमान संजय जैन, श्रीमती ममता जैन परिवार, ग्रेटर कैलाश दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री मनीष जैन, श्रीमती ऋतु जैन, गरिमा जैन, लक्ष्य जैन परिवार, राणा प्रताप बाग दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री तरंग जैन, श्रीमती तनु जैन, इताशा जैन, एकांश जैन परिवार, जैन कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री अश्विनी जैन, श्रीमती निशा जैन, रितिका जैन, स्वस्ति जैन, सिद्धांत जैन परिवार, सीसी कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री वीरेंद्र जैन, श्रीमती मुकेश जैन, साकेत दिल्ली। सौभाग्य भक्त राजीव जैन, श्रीमती रीटा जैन, विजयनगर दिल्ली।